हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू वन मोर वीडियो ओफ फाइबर लेजर कटिंग मशीन एंड आज की इस वीडियो में मैं आपको एक किलो वाट की फाइबर लेजर कटिंग मशीन दिखाने वाला हूँ जो की तीन साल पुरानी है एंड अभी हमने उसको सेट किया है तो आप मेरे पीछे मशीन देख सकते हैं बेसिकली ये मशीन होंग न्यू मशीन है अलब एक कंपनी है चाइना में होंग न्यू और बहुत सारे इंडियन सप्लायर्स होंग न्यू से मशीन परचेस करते हैं न्यू बहुत बड़ा एक ओएम प्रोवाइडर है जो बहुत सारी इंडियन कंपनियों को मशीन सप्लाई करता है तो लोग नॉर्मली अपनी ब्रेंडिंग करके मशीन करते हैं तो मैं आपको कंपनी का नाम नहीं बताने वाला जो इंडियन कंपनी है बड़ ये एक हो नू को मशीन है जिसमें जो है कॉटिंग हैड बी एम वं जिरो नाइन लगा हुआ है यह कॉटिंग है बींशंबार ही एक किलो आट तक की पावर हैंडिलिंग के साथ में आता है एंड अभी हमने इसको एक दूसरी लोकेशन पर सेट किया है एंड यह मशीन हमने सप्लाई नहीं की कस्टमर ने किसी दूसरी कंपनिये सप्लाई की थी हमने सप्लाई किया है कंप्रेसर का कंप्लिट सेट आप है यह भी हमने चाइना से जो है कस्टमर को सेल आउट किया का हमारी सारी वीडियोज देख सकते तो में पहले कस्टमर के वारे में बता देता हूं मैं हूँ स्वी स्टील मेटल्स के अंदर जो पड़ता है मंचेरियल के अंदर तेलंगाना के अंदर हैदराबाद नियरेस्ट बिग सिटी है जो कि यहां से डाइसो किलो मेटर पड़ता है अगर इस कंप्रेसर की बात करें तो यह 16 बार का कंप्रेसर है 15 किलोवाट का ओके एंड यह हमन कमप्रेसर के साथ में हमने यह मशीन जो है कंप्लीट सेट कीया है दोस्तों यह के साथ में het न है श्वाट नहीं चैसक sein, वहुआं इसस किया है पीछे AC रखहा हुआ है आप देख सकते हैं यह ACP का सीठ है इसको भी हमने कट किया है and MS कट किया है up to three mm GI कट किया है 2 mm and oxygen पर बात करें तो 8 mm तक का जो है हमने parameter setting किया है by oxygen on this machine, okay? अ किया है जो अ जाय है जाइए जगराण जाँच्ट बाद किया है जाइए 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 अ जाइए । तो दोस्तों यह तो हो गया मशीन का बात अब हम जो है कस्टमर का फीडबेक लेते हैं अबाउट दा मशीन एंड चलिए उनसे बात करते हैं तो दोस्तों मेरे साथ में हैं मिस्टर सोनू सर एंड यह ओनर है स्वी स्टील मैटल्स जो की पड़ता है मंचेरियल के अंदर ते लंगाना सर फर्स्ट और आपका बहुत-बहुत स्वागत है आप हम से जुड़े एंड जस्ट वीडियो देखके आपको इतना ट्रस्ट हुआगी आपने हमें जो है कंप्रेसर का ओडर दिया सो थोड़ा सा अ लोगा ना जी पिंटर सीध में का कशा जादा अंदर का जो है कटिंग वगएरा का आपका जातर पर नीचर वगएरा तो एस्टी इस्टील जो है हाडवेर के अंदर करता है आपका ठीक है सर यह काम आपने कब शुरू किया मालब आप थोड़ा सा आपनी जरनी के बारें ब सब्सक्राइब करते हैं और यह कब से आपने शुरू किया कितना समय हो गया सर आपको मैटल बिजनस के अंदर आठ साल आठ साल आपको हो गया ठीक है अब जैसे हमने सेटिंग कर रहा है तो आपका रेस्पोंस कैसा है मशीन को लेगे ठीक चल रहा है और मेरे लिए एक फीड़ेक कैसा रहेगा कि अल्ट्रा लेजर ने आपको कैसा सर्विस प्रोवाइड किया अच्छा जिरो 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 कि अब यह फ्यूचर में क्या करने अब आप इसको कहां देखते हैं आप इससे क्या-क्या काम करने वाले हैं है तो सब कुछ कैसा रहने वाला है यहां पंँर को जो है यह पूरा जो वर्क से लेके आप सब कुछ करने वाला है अभी यूनिट आपने नया बनाया रहा है दोस्तों अगर आप थोड़ा सा देख पाएं तो सर जो एक नया यूनिट बना रहे हैं यह पूरा का पूरा एंड यहां पर पूरा जो है फैब्रीकेशन का काम रहने वाला है और कुछ कहना चाहेंगे सर हमारे दर्शकों को आप तो पूरा कंप्रेशन के लिए हमने आप कंप्रेसर सेट किया एंड कंप्लीट मशीन जो है सर को सेट करके दिया है कंप्रेसर पर पेरामिटर सेटिंग करी है फ्रेशली इंस्टोल किया है मशीन विगोज यह मशीन किसी दूसरी जगह से यहां पर आया है तो इसके कनेक्शन वायरिंग जो भी इसमें छोटी मोटी चीज़ है थी वह हमने सब सेट करके दिये अधाया के यहां फेड़ेक देने के लिए अपना समय देने के लिए एन उमीद करता हूं हम जुडे रहेंगे ठीक है दोस्तों थैंक यू एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं, मिलेंगे एक और नई वीडियो, एक और नई फीडबेक के लिए, सब तक के लिए, बाइ-बाइ